जय श्री महांकाल जय श्री महांकाल दोस्तों आप सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फिर से आपको बहुत स्वागत है और आपको बहुत आभार है आप जो प्यार और सपोर्ट आपके अपने चैनल को प्रदान कर रहे हैं आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद दो यह बात अगर आपको पता लग जाएगी तो शायद आप अपने जीवन में वर्तमान इसका ल्यूग में बहुत बड़ी बड़ी परिशानों से बस सकते हैं वो बाते कौन सी थी वो बातों में कौन सी साउधानिया थी उन बातों को कैसे हम फोलो करें या आपके लिए जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है चुकि रावन हमारे समाज में एक नेगेटिविटी का नेगेटिविटी है नकारतमकव में क्योंकि भगवान राम उन्होंने मासिता का हरन किया था लेकिन उसके साथ वो एक प्रकार्ण पंडित थे वो एक बहुत बड़े जोतिशी थे और उन्होंने शिव तांडो लिख आप इन बातों को समझ कर शायद जीवन में किसी परिशानी से किसी तक्लिफ से बच सकते हैं तो वह बाते कौन सी है पूरी वीडियो में हम उसी विशे पर चर्चा करेंगे इस वीडियो को पूरा और अंत तक देखे अगर यह वीडियो आपको कहीं भी अच्छा लगे तो और उन्होंने भविश्वानी और रहस में जो बाते आपके लिए कि कभी भी किसी को अपने आर्थिक घाटे वरतमान में यदि हो रहा है या कभी भविश में हुआ हो या भविश में भी होने वाला है जो संभावित हैं कभी भी उस घाटे के बारे में किसी को नहीं बताना चाहिए क्योnकि रवणन का इसा माना था कि जैसे ही हम किसी को हमारे खाटे और आर्थिक रूर्ट से चीजों को बताना शुरू कर देते हैं, समाज में मुख्यत लोग हम पर हमपर विष्वास करना कम कर देते। दूसरी बात है विस्वास के साथ साथ लोग हमसे इर्शा करना शुरू करते थे, तो इसलिए कभी भी हमने आर्थी घाटे को किसी को भी बताने से, जितना हो सके उतना हमें बचना चाहिए दोस्तों, दूसरा होता है अपने रहस्य, ये बात रावण ने इसलिए बात कही थी क्योंकि रावण का राष से था जो नाभी में अमराच छुपाए, वो राष से सिर्फ दो, तीन लोगों को ही पता था, और उस वज़े से उस राष से को किसी को भी ना बताए, मतलब उसमें एक बात इंक्लूड करें, कि वो राष से कभी किसी को ना बताए, वो राष से महिला और फुरुष पति-पत्नी के बीच की जो बाते हैं, कभी भी वो बातें सामाजी या पब्लिक डॉमिन में नहीं बताना चाहिए, जितना उसका के बचना चाहिए, अपने माता, पिता, घर, परिवार, जितने सारे सदस्यों के हमारी बाते हैं, वो हम तक ही सिमीद रहे और चोथी बाते की घरे लुवी बात, घर में बेट कर सुला कर ही समाप्त किया जाए सकते हैं, अच्छा लगों लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, अमने में शुवाए